नमस्कार आप देख रहे नियोज़एटीन मैं हूँ आपके साथ में इनका शौधरी खबर आयो दिया से सबसे पहले मासूम से गैंग रेप के मामले में मुख्या रूपी मोईर खान की बेकरी पर बुल्डोजर चलने की बाद अब शौपिंग कॉंप्लेक्स पर कारवाई की तैयारी है तो आज ये जो बिल्डिंग आपको दिख रही है ये शॉपिंग कॉंप्लेक्स का जो मालिक है वो मुख्यारोपी है इसका पिछला हिस्ता तलाब की मत जमीन पर बताया बताया जा रहा है अब जो इसमें दुकाने संचारित हैं दुकान में दर्शत है और व्यापारियों ने अपनी दुकानें लगबख लगबख खाली कर दी हैं अगर बात की जाए तो पूरी बिल्डिंग करीब करीब खाली हो गई है हलाकि इसमें पंजाब नेस्नल बैंक चल ला है जिसको प्रशासन के दौरप से नोटिस दी गई है और ये बैंक खाली होने के बाद इस पर भी कि जाएगी क्योंकि यह भी अवायद रूप से तलाब की जमीन पर बना है फिल्हाल भदरसा कांड में मुख्यारोपी के मकान की भी 25 वाज़ा करें और उसके रिपोर्ट के आधार पर भी आगे कारवाई होगी पीडित बच्ची को न्याय देने के लिए अब लोग भी ला अच्छी से मुलाकात किया करेगा और फिर पंत्रकार वारता को शंपोजित भी करेगा आयोद्या से ने देटिंग के लिए ने मिस्कूर्पा अयोध्या में नाबालिक से गैंग्रेप और सपानेता की थमकी, पुल्डोजर की थमक से इंसाफ की ओर है योगी के आदेश पर एक्शन हो रहा है और मोईद के अवैद मिर्मान को मिट्टी में मिलाया जा रहा है एक तरफ नाबालिक से गैंग्रेप के आरोपी और सपानेता के खिलाफ एक्शन जारी है तो दूसरी तरफ आरोपी मोईद के खिलाफ हो रहे एक्शन पर समाजवादी पार्टी सवाल खड़कर रही है तो यह इस तरह कि अगर अगानीद करेंगे तो उनको कहेंगे इनका तु नारको टेस्ट करा लोग इतने भी हैं बहादी जन्दा पार्टी के लोग और इस जाटिनांस से जुड़े लोग हैं जो इस तरह कर रहे हैं इनका सब का नारको टेस्ट करा लें ना तो जो उसमें कहा है पवन पान लें में तो उसका समत्वन करता है आप पूरा विश्वास करें पूर विश्वास करिए सपना नहीं जो दोसी आदि नइयोगी जी के सासन में जो भी दोसी आपाये जाता है। न उसको कोई बचा सकता है, न कोई उसको किसी प्रकार कर उसके साथ सायोग हो सकता है। मोहित खान का अवैद सामराज्य मिट्टी में मिलने लगा तो समाजवादी पार्टी जाग गई। और पिछले चार दिन से मोईद खान की गिरफतारी पर चुप्पी साधने वाले अखिलेश यादव ने DNA टेस्ट की मांग कर दी अब अखिलेश यादव से सवाल पूछे जा रहे हैं कि क्या वो DNA टेस्ट के बहाने मोईद खान को क्लिंचिट दे रहे हैं अखिलेश यादव जी आज PDA भूल कर इस मोईद खान को क्लिंचिट दे रहे हैं कहरे पहले DNA टेस्ट करवा दीजिए क्या 12 वर्षे बच्ची की बातों पर भरोसा नहीं है उसके चरितर पर सवाल उठाये जा रहे हैं और अखिलेश यादव जी ये बताइए कि यदि DNA टेस्ट कराने की आवशकता है तो मोईद खान की टीम जो जैय सिंग राना है जो मुहमद राशिद है मायवती ने इस मामले में योगी सरकार की कार्रवाई का समर्थन करते हुए समाजवादी पार्टी पर ही हमला बोल दिया उन्होंने सपा से सवाल किये कि उनकी सरकार में ऐसे आरोपियों के खिलाप कितने DNA टेस्ट हुए साथ ही कहा यूपी सरकार की तरफ से अयोध्या गैंगरेब केस में आरोपि के विरुद की जा रही सक्तारवाई उचित है लेकिन सपा द्वारा ये कहना कि आरोपि का DNA टेस्ट होना चाहिए इसे क्या समझा जाए जबकि सपा को ये भी बताना चाहिए कि उनकी सरकार में ऐसे आरोपियों के खिलाप कितने DNA टेस्ट हुए है इससे पहले जिस अयोध्या के सांसत अफधेश प्रसाज पर आरोपि से कनेक्शन का आरोप लगा उन्होंने भी इस खटना में DNA टेस्ट करवाने की मांग कर दी उन्होंने कहा कि पुलिस बिना किसी दबाव में आये हुए दूद का दूद और पानी का पानी करें और किसी भी बेगुणा को न फसाये जाए तेरा बिनमुता पूरवक ऐसे लोगों से निवेदन है कि ये राजिनीत का मोमेंट नहीं है ये पॉलिटिक्स का नहीं है संबेदना का है दना गटना है उसको न्याय दिलाने में लगें और जो भी दोसी है उसके खिलाब कारवाई की जाए इन्नोसेंट को फसाया न जाए और इसको और अच्छा आने के लिए डिने टेस्ट लगा लिया जाए डिने जाज की मांग पर खूब सियासत हो रही है तो आरोपी मोहित को बचाने की कोशिस में समाजवादी पार्टी जो तरफा खिर चुकी है यानि आयोध्या में अधर्म की ए खटना राजनीदी का अट्ड़ा बन चुकी है यूरो रिपोर्ट यूजेटी लगातार हो रही बारेश के कारण ललिथपुर में माता टीला बांध के 20 गेट खोल कर 1,50,000 क्योसिक पानी छोड़ा गया राजगाट बान्ध से एक लाग क्योशिक, उटारी बान्ध से पंदरा सौ क्योशिक, सहजाद बान्ध से 9000 क्योशिक और भौरट बान्ध से 56क्योशिक पाने छोडा गया जिलाप्रशासन ने नदियों के किनारे बसे गाउं को अलर्ट किया है इदर सोन भद्र में धोखा धड़ी का मामला सामने आया घोरावल कोतवाली शित्र के करीब राउं गाउं में धोखा धड़ी कर आधार काट से रुपए निकालने की शिकायत पर पुलिस ने दो लोगों पर केस दर्श किया है पुलिस ने बताया कि गोरावल कोतवाली शित्र के करीब राउं गाउं निवासी शिव नारायन विश्व कर्मा ने पुलिस को तहरीर दे कर बताया कि उसी गाउं के लवकिश यादव और मनोच यादव आधार काट से रुपए निकालने का काम करते हैं वो खाते से पैसा निकालने के लिए 10 जुलाई को लवकिश के पास गया था और 10,000 रुपए निकालने की बात कही आरोपे के लवकिश ने मशीन पर अंगूठा लगवाया और सर्वर डाउन होने की बात कहते हुए बगल में रखी मोंबत्ती पर अंगूठा निशान ले ल वाव शिव नारणविस कर्मा द्वारा इस सुचना दिया कि उसने गाउं के ही जो संचालक होते हैं अधार काड़ से पैसे निकालने वाले वहां से पैसे निकाले थे उसमें उसके 10,000 रुपए और एक बार 5,000 रुपए दिखाए गए निकल गए और उसे प्राप्त नहीं हुए इस सुचना पर ठाने पर मुकदमा पंजी करत गया इस मामले की जाच की गई तो गाउं के ही दो लोग इसमें पिरकास में आये पूरा पिरकण पुलिस के द्वारा वर्काउट किया गया जिसमें ये लोग जो भी वक्ति ग्राह का था एक मॉम पिगला कर रखते थे और उससे वहाँ पर अंगुठा लगाते थे ये कहते हुए कि अंगुठे को साफ कर लो हरदोई में पति और पत्नी के बीच सड़क पर ही हाई वोल्टेज ड्रामा हुआ दोनों के बीच की लडाई का वीडियो सोचल मीडिया पर अब वार्यल हो रहा है कोत वाले शहर इलाके के नुमाई शुराहे पर ये मामला है अचाना की पति-पत्नी आपस में जगरने लगे बीच बजाओ करने आए लोगों को भी दमपत्तिन ने फटकार दिया कि रसंभल में अवैद प्लॉटिंग पर बुल्डोजर की कारवाई हुई है बिना नक्षा पास कराई अवैद प्लॉटिंग की जा रहे थी जिस पर कारवाई करते हुए निर्मान को जमिरोस कर दिया गया अवैद प्लॉटिंग पर बुल्डोजर की कारवाई SDM के आदेश पर की गई तो इसको मैं चेक करने के लिए मौके बैया था तो यहां जानकारी मिलीगी जो मौका है उसके पीछे की तरफ उसके पीछे की तरफ लोग अवेट पॉर्टिंग कर रहे हैं तो यह प्लॉटिंग इसी पराग अगरवाल दारब की गई है और इसका ले के पंदा फिट के रास्ते में प्लॉट काट दिये गए हैं जिसका लेयाओ भी पास नहीं है तो इंडिविजन का नक्सा भी पास नहीं हो सकेगा आहम जिनता का भ्रम दूर हो वहीं पर अपना प्लॉट खरीदे लेकिन यह लोग भ्रमित करके जिनता को जिनता का पैसा दुकान पर बुल्डोजर चलाया और द्वस्त कर दिया सरकारी जमीन पर बनी दुकानों पर बुल्डोजर की कारवाई की गई है हाइगोर की आदेश पर ये एकशन लिया गया है उधर प्रताबगड में भी अवैत कब्जे पर प्रिशासन ने बुल्डोजर चलाया तीन मकान को द्वस्त किया गया सरकारी जबीन खाली कर आई गई है नवाब गंज इताना के अस्थाना गाउं में प्रिशासन ने एक्शन लिया है सरकारी जबीन पर अब तरीके से निर्मान हुआ था जिससे हटा दिया किया कि अबड़े पहार को पाटने करी ये रास्ते बनाने करी है घुल्टोर बनाने करें